हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब और आप सबकी स्टडी कैसी चल रही? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल PhaRma kI duniYa में। आज हम इन्फेक्शियस डिजीज़ के new topic urinary tract infection UTI को डिस्कस करेंगे। तो चलिए गाइस देखते हैं कि Urinary Tract Infection होता क्या है।
देखते हैं definition. A urinary tract infection UTI is an infection that affects part of the urinary tract. तो UTI जो डिजीज है वो इन्फेक्शियस डिजीज है, ठीक है, इन्फेक्शन की वजह से होता है और हमारे यूरिनरी ट्रैक को अफेक्ट करता है, ठीक है। When it's affect the upper urinary tract it is known as kidney infection pyelonephritis, and when it affect the lower urinary tract it is known as bladder infection cystitis. ठीक है, तो जो UTI है वो इन्फेक्शियस डिजीज है, इन्फेक्शन की वजह से होता है और वो किसको अफेक्ट करता है? यूरिनरी ट्रैक को। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं यूरिनरी ट्रैक क्या होता है। ठीक है, तो urinary tract kidney, ureters, bladder and urethra. आप लोग ये फिगर देखिए, ऊपर के जो पी लाइक स्ट्रक्चर दो हैं, दो किडनियाँ होती हैं जहाँ पे यूरिन प्रोड्यूस होता है
और सिक्रीट होता है। ठीक है, देन उसके बाद दोनों किडनियों से जुड़ी हुई यूरेटर्स होती हैं, दो यूरेटर्स होती हैं जो यूरिन को ट्रांसपोर्ट करने का काम करती हैं किडनी टू यूरिनरी ब्लैडर। ठीक है, किडनी से यूरिनरी ब्लैडर तक यूरिन को ट्रांसपोर्ट का, आ, करने का काम यूरेटर्स करता है। देन उसके बाद ये एक यूरिनरी ब्लैडर होता है जहाँ पे यूरिन कलेक्ट होता है और कंट्रोल किया जाता है। देन उसके बाद, उसके बाद वहाँ से रिलीज होता है यूरेथ्रा के थ्रू। ठीक है, वहाँ से जब, अ, यूरिन जो वाइड होता है रिलीज होता है यूरेथ्रा के थ्रू बाहरी इन्वायरमेंट में आता है। ठीक है, ये होल प्रोसेस है आपके यूरिनरी ट्रैक का। ठीक है, तो अब जो इन्फेक्शन कॉज होगा UTI में, इन्हीं में से किसी पार्ट में इन्फेक्शन कॉज होगा। तो अगर किडनी और यूरेटर्स में कॉज हो रहा है तो अपर Urinary Tract Infection होगा, और ब्लैडर और यूरेथ्रा में कॉज हो रहा है तो लोअर ट्रैक लोअर ट्रैक इन्फेक्शन होगा, ठीक है। तो अगर किडनी में कॉज हो रहा है, जो मोस्ट कॉमन UTI होती है वो किडनी में इन्फेक्शन हो रहा है तो pyelonephritis. I T I T I S जहाँ पे लग जाए वहाँ पे समझिए इन्फ्लामेशन कॉज हो रहा है, इन्फ्लामेशन हो रहा है, इन्फेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो किडनी में अगर इन्फेक्शन हो रहा है तो उसको हम बोलेंगे पाइलोनेफ्राइटिस। नेफ्रॉन हम किडनी को ही बोलते हैं, आप सबको पता ही होगा। और अगर लोअर यूरिनरी ट्रैक अगर ब्लैडर में हो रहा है, ठीक है, इन्फेक्शन, उसको हम बोलेंगे सिस्टाइटिस। तो आपको पता चल गया ना, किडनी और यूरेटर्स हमारा अपर पार्ट हो जाएगा, ब्लैडर और यूरेथ्रा हमारा लोअर पार्ट हो जाएगा, ठीक है गाइस, इतना आपको समझ में आया। जो मोस्ट कॉमन UTI होता है वो लोअर Urinary Tract Infection होता है, लोअर पार्ट में जो होता है वो मोस्ट कॉमन होता है। और जो UTI होता है, women are the greatest risk of developing a UTI than men, मतलब कि मेन के कंपेयर में वुमेन में UTI ज़्यादा होता है, ठीक है, कॉमन ज़्यादा UTI वुमेन में होता है, ठीक है। और इसकी यूरिनरी ट्रैक आपको समझ में आ गया। अगर यूरिनरी ट्रैक में इन्फ्लामेशन हो रहा है, इन्फेक्शन हो रहा है, तो वो हमारे Urinary Tract Infection कहलाएगा, ठीक है। रूट ऑफ इन्फेक्शन, ये इन्फेक्शन कैसे कॉज हो सकता है, ठीक है, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। The organism can enter into the urinary tract by various routes. बहुत सारे रूट्स हो सकते हैं कि हमारे यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन कॉज हो, ठीक है। फर्स्ट है हीमो हीमेटोजीनियस रूट, ठीक है। हीमेटोजीनियस रूट क्या है? वाया ब्लड। ये रूट जो है हीमेटोजीनियस क्या होता है? वाया ब्लड, ब्लड के थ्रू हमारे ब्लड तो पूरी बॉडी में होता है, ठीक है, तो ब्लड के थ्रू अगर हमारे यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन हो रही है तो उस रूट को हम बोलेंगे हेमेटोजीनियस रूट, ठीक है। सेकेंड है लिम्फेटिक रूट, ठीक है। लिम्फेटिक रूट अगर लिम्फ की वजह से हो रहा है तो हम उसको लिम्फेटिक रूट बोलेंगे, या by direct contact of infection, या जो हमारी यूरिनरी ट्रैक है वो डायरेक्ट इन्फेक्शन के कॉन्टैक्ट में आए। तो ये सारे रूट हो गए जिनकी वजह से हमारे यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन कॉज हो सकता है, ठीक है गाइस। नेक्स्ट देखते हैं टाइप्स ऑफ UTI, ठीक है। Urinary Tract Infection two types के होते हैं, lower urinary tract infection and upper urinary tract infection. UT urinary tract के अगर अपर पार्ट पे हो रहा है तो upper urinary tract infection, lower part में हो रहा है तो lower urinary tract infection. Four urinary tract होते हैं, पहला होता है किडनी, दूसरा होता है यूरेटर, थर्ड होता है ब्लैडर एंड फोर्थ होता है यूरेथ्रा। तो अगर किडनी और यूरेटर्स में हो रहा है तो अपर पार्ट में हो रहा है तो upper urinary tract infection and bladder urethra में हो रहा है तो लोअर Urinary Tract Infection, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं लोअर Urinary Tract Infection को। तो लोअर Urinary Tract Infection में फर्स्ट है यूरेथ्राइटिस। यूरेथ्राइटिस क्या होता है? जब कोई भी इन्फ्लामेशन, ठीक है, किसी भी micro organism, bacteria, fungi, virus, कुछ भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, उसकी वजह से यूरेथ्रा में इन्फ्लामेशन कॉज हो, ठीक है, तो वो कंडीशन कह-, कहलाता है यूरेथ्राइटिस, ठीक है। कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे इंटेस्टाइन वाया एनस के थ्रू यूरेथ्रा में पहुँच जाए और वहाँ पे इन्फ्लामेशन कॉज करे, ठीक है, तो वो कंडीशन होता है यूरेथ्राइटिस, ठीक है। I T E S का मतलब होता है इन्फ्लामेशन। अगर जहाँ पे ये वर्ड लगा है समझ लीजिए वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो रहा है, ठीक है। तो किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से बैक्टीरिया हो गया, फंजाई हो गया, वायरस हो गया, अगर यूरेथ्रा में हो रहा है तो यूरेथ्राइटिस, ठीक है। नेक्स्ट है, अ, सस्टाइटिस। सस्टाइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन ऑफ ब्लैडर, ठीक है। हमारी ब्लैडर की जो लाइनिंग होती है अगर वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो रहा है, ठीक है, पेन हो रहा है, तो उसको हम बोलेंगे सस्टाइटिस। अगर इन्फ्लामेशन ब्लैडर में हो रहा है किसी भी, अ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से, माइक्रोबियल इन्फेक्शन हो रहा है अगर ब्लैडर में, तो हमें फ्रिक्वेंट यूरिनेशन की प्रॉब्लम होने लगेगी, ठीक है। हमें बहुत ज़्यादा, अ, यूरिनेशन मतलब फ्रिक्वेंटली जाना पड़ेगा, ठीक है, फ्रि-, अ, फ्रिक्वेंट यूरिनेशन की प्रॉब्लम होगी अगर माइक्रोबियल इन्फेक्शन हमारे ब्लैडर में हुआ, क्योंकि जो ब्लैडर है मैंने बताया है वो यूरिन को कंट्रोल करता है और कलेक्ट करता है और उसको रिलीज करने का काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट है upper urinary tract infection. Upper urinary tract infection में फर्स्ट क्या है, यूरेटाइटिस, ठीक है। यूरेटेराइटिस, यूरेटेराइटिस क्या होता है, जब इन्फ्लामेट, अ, इन्फ्लामेशन हमारे यूरेटर्स में कॉज हो, ठीक है। वो बोथ, मैंने पहले ही बताया कि दो यूरेटर्स होते हैं, ठीक है, दो यूरेटर्स होते हैं तो वन या बोथ, अ, में अगर इन्फ्लामेशन कॉज हो रहा है, एक में या दोनों में, तो वो कंडीशन यूरेटेराइटिस कहलाएगा, ठीक है। अगर यूरेटर्स में इन्फ्लामेशन हो रहा है तो ये स्प्रेड फैल बहुत जल्दी से फैलता है किडनी और ब्लैडर में, क्योंकि यूरेटर्स क्या होता है, ट्रांसपोर्ट करता है यूरिन को किडनी से ब्लैडर की तरफ, किडनी से ब्लैडर की तरफ ट्रांसफ़र करता है। तो अगर यहाँ पे यूरेटर्स में हो रहा है इन्फ्लामेशन तो किडनी और ब्लैडर्स भी अफेक्ट हो जाएँगे, ठीक है, बहुत जल्दी स्प्रेड होगा, फैलेगा। नेक्स्ट है
पाइलो पाइलोनेफ्राइटिस, ठीक है। नेक्स्ट है पाइलोनेफ्राइटिस, नेफ्रॉन, ठीक है, किडनी को हम नेफ्रॉन भी बोलते हैं, आईटीएस मतलब नेफ्रॉन में इन्फेक्शन हो रहा है, ठीक है। इन्फ्लामेशन ऑफ किडनी, अगर किडनी में इन्फ्लामेशन हो रहा है तो वो हम बोलेंगे उसको पाइलोनेफ्राइटिस, ठीक है, पाइलोनेफ्राइटिस, ठीक है। ये बहुत ही कॉमन इन्फेक्शन है, ये एक या दोनों किडनी में हो सकती है, टू किडनी होती है। क्रोनिक इन्फेक्शन होता है, क्रोनिक और एक्यूट बोथ इन्फेक्शन हो सकता है, वन या टू बोथ किडनी को एफेक्ट कर सकता है, ठीक है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो ये हो गया इसके टाइप्स, ठीक है, टू टाइप्स के होते हैं, याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट हम देखते हैं Etiology. Etiology मतलब कैसे, किसकी वजह से UTI कॉज हो रहा है। Common organism that cause UTI include, common organism क्या है? फर्स्ट है इस्चेरिकिया कोलाई। इस्चेरिकिया कोलाई क्या होता है? ये रिस्पॉन्सिबल होता है 80% ऑफ Urinary Tract Infection. मतलब मोस्ट कॉमन क्या होता है? इस्चेरिया कोलाई होता है, बैक्टीरिया होता है जो कि 80% UTI के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। नेक्स्ट है स्टेफाइलोकोकस सेप्रोफाइटिकस। ये क्या होता है? Restricted to infection in young sexually active women. ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है, जो यंग वुमेन होती हैं, जो सेक्सुअली एक्टिव होती हैं, उन, उनमें UTI कॉज कराता है, ठीक है। Less common organism, less common क्या है? प्रोटीएस मिराबिलिस। ये क्या है? एक ग्राम निगेटिव इंटेरिक बैक्टीरिया है, इसकी वजह से भी UTI कॉज होता है। नेक्स्ट है Klebsiella pneumonia, Pseudomonas, Enterococcus species. ये सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जिनकी वजह से UTI कॉज होता है, ठीक है। कुछ रिस्क फैक्टर है, इनको भी डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो मेल और वुमेन में अलग-अलग रिस्क फैक्टर होते हैं। UTI जो होता है वो मेनली वुमेन में कॉज होता है, तो हम यहीं पे देखेंगे UTI क्यों वुमेन में ज़्यादा कॉज होता है। मेल में क्या होता है? प्रोस्टेटिक हाइपरट्रॉफी। प्रोस्टेटिक हाइपरट्रॉफी मतलब जो हमारे प्रोस्टेट ग्लैंड होता है वो इनलार्ज हो जाता है, बड़ा हो जाता है, जो कि कॉज करता है यूरिनेशन डिफिकल्टी, ठीक है। यूरिनेशन डिफिकल्टी कॉज होता है क्योंकि हमारा जो प्रोस्टेट ग्लैंड होता है वो इनलार्ज हो जाता है। सेकेंड क्या है? बैक्टीरियल प्रोस्टाइटिस, ठीक है। हमारे प्रोस्टेट प्रोस्टेट ग्लैंड में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो और एज रिस्पॉन्सिबल होता है मेल में UTI कॉज होने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं इन फीमेल, फीमेल में क्या होता है, हमारा जो यूरेथ्रा होता है वो बहुत ही शॉर्टर होता है। शॉर्टर यूरेथ्रा होने की वजह से, ठीक है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट रहता है, जिससे कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म वहाँ पे जल्दी से आइडेंटिफाई नहीं होती है, उनकी वजह से वहाँ पे UTI कॉज होता है। यही रीज़न है कि वुमेन में बहुत ज़्यादा, अ, UTI infection देखने को मिलता है एज कंपेयर मेन। स-, अ, नेक्स्ट है सेक्सुअल इंटरकोर्स। अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स के, अ, टाइम आप हाइजीन नहीं हो रहे हैं, ठीक है, हाई, हाइजीन को फॉलो नहीं कर रहे हैं वहाँ पे, तो उस टाइम भी आपको UTI infection हो सकता है। नेक्स्ट है कॉन्ट्रासेप्टिव्स। आप जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स गर्भ निरोधक पिल्स खाते हैं उनकी वजह से भी UTI कॉज हो सकता है, ठीक है। और कुछ ऐसे डिजीज होते हैं या ऐसे कंडीशन होते हैं मेल और फीमेल बोथ में जिनकी वजह से UTI कॉज हो सकता है। फर्स्ट है डायबिटीज़ मिलाइटस। डायबिटीज़ मिलाइटस की वजह से भी UTI कॉज हो सकता है। और नेक्स्ट है इम्पेयर्ड इम्यून सिस्टम। हमारे जो इम्यून सिस्टम है वो, वो वीक हो, उसकी वजह से भी हमें, अ, UTI कॉज हो सकता है। नेक्स्ट हम इसका देखते हैं Pathophysiology. Pathophysiology देखते हैं क्या होता है। इटियोलॉजिकल फैक्टर, हमारे जो जो भी फैक्टर है, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या जो भी रिस्क फैक्टर हैं, उनकी वजह से क्या होता है, infection agent blood and lymph. जो इन्फेक्शियस एजेंट होते हैं, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, वो हमारे ब्लड और लिम्फ में इंटर करते हैं, ठीक है। उसकी वजह से क्या होता है, agent activate neutrophils and protease enzyme. Neutrophil and protease enzyme जो एजेंट है एक्टिवेट हो जाता है और क्या होता है, damage of parenchyma cell of urethra. अगर यूरेथ्रा की जो पैरेन्काइमल सेल होती है वो डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से यूरेथ्राइटिस कॉज होता है। And damage of epithelial cell lining of bladder, जो ब्लैडर है हमारी उसकी एपिथेलियल सेल जो होती है, ठीक है, वो डैमेज होती है, जिसकी वजह से सिस्टाइटिस कॉज होता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, bloody, cloudy and blackish urine, ठीक है। ब्लडी का मतलब जो यूरिन आएगा उसमें ब्लड होगा, क्लाउडी मतलब वो धुंधला रहेगा जैसे, एंड ब्लैकिश कलर की यूरिन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, यूरिन रिलीज होगा। एंड लो जीएफआर, ठीक है। जीएफआर का मतलब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट। क्या होता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट? एक टेस्ट होता है जो कि एस्टिमेट करता है how much blood pass through filter in the kidney each minute, ठीक है। किडनी से प्रत्येक, अ, मिनट में कितना ब्लड पास हो रहा है ये काउंट करता है जीएफआर, ठीक है। तो लो जीएफआर हो जाएगा, ठीक है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन लो, अ, रेट लो हो जाएगी, ठीक है। और हमारी जो यूरिन होती है वो ब्लडी, उसमें ब्लड आएँगे, क्लाउडी और ब्लैकिश कलर की हो जाएगी और फाइनली UTI कॉज हो जाएगा, ठीक है।
ये होल इसकी Pathophysiology है और इसकी आप फिगर को आप यहाँ पे देख के समझ सकते हैं, ठीक है। ये हमारी किडनी है, यूरेटर्स है, यूरेथ्रा है, देन ब्लैडर बीच में है, ठीक है। वहाँ पे कहीं पे भी किडनी या, अ, ब्लैडर कहीं पे भी कोई भी बैक्टीरिया, ठीक है, अ, आ, इंटर आज इंटर हो जा रहा है, वहाँ पे इन्फ्लामेशन कॉज कर रहा है। ये फिगर देख लीजिए आप लोग, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, मतलब सिम्टम्स क्या-क्या शो होते हैं ड्यूरिंग UTI. फर्स्ट है हाई फीवर, बहुत ज़्यादा बुखार रहेगा। सेकेंड है painful and burning on urination, आप यूरिनेशन के टाइम पे बहुत ज़्यादा पेन और जलन होगा, ठीक है। और नेक्स्ट है आपके जब यूरिन करेंगे तो उसमें ब्लड प्रेजेंट रहेगा, उस कंडीशन को हम हेमेटो, हेमेटूरिया कहते हैं। और जब आप यूरिन जो करें, अ, रहेगा यूरिनेशन, आपका जो यूरिन रहेगा उसमें स्ट्रॉन्ग स्मेल रहेगी, बहुत ज़्यादा स्मेल रहेगी, वो स्मेलिंग रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट है यूरिन दैट अपीयर्स क्लाउडी, आपके जो यूरिन रहेगा वो ब्लैकिश येलो इसके मतलब क्लाउडी, क्लियर यूरिन नहीं रहेगा, धु-, अ, ठीक है। नेक्स्ट है urgency to urinate specially at night, मतलब बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंट यूरिनेशन की प्रॉब्लम होगी स्पेशली नाइट में, ठीक है। नोजिया एंड वोमिटिंग होगा, एब्डोमिनल पेन होगा, ठीक है। ये कुछ क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है, कुछ सिम्टम्स हैं जो कि शो हो, होते हैं ड्यूरिंग UTI. नेक्स्ट इसके हम ट्रीटमेंट देख लेते हैं, ठीक है। ट्रीटमेंट फर्स्ट है नॉन pharmacological ट्रीटमेंट। इसमें देखते हैं क्या है, increase in fluid intake to flush bacteria, मतलब कि आप बहुत ज़्यादा फ्लूइड की चीज़ें, बहुत ज़्यादा पानी पीजिए जिसकी वजह से जो बैक्टीरिया है वो फ्लश हो जाए, ठीक है, बाहर निकल जाए, ठीक है। नेक्स्ट है ड्रिंक क्रैनबेरी जूस, ठीक है, क्रैनबेरी की जूस पीनी चाहिए क्योंकि ये डिक्रीज करता है इंसिडेंस ऑफ UTI को, क्योंकि क्रैनबेरी में टेनिन्स पाया जाता है, ठीक है, जो कि प्रिवेंट करता है, अ, किसी भी सर्टेन पैथोजन जैसे E coli, E coli to the epithelial of the urinary bladder. हमारे जो यूरिनरी ब्लैडर है उसकी एपिथेलियल सेल होती है, ठीक है, तो जो ई कोलाई बैक्टीरिया है उससे प्रिवेंट करता है क्योंकि जो क्रैनबेरी है उसमें टेनिन्स पाया जाता है, ठीक है। तो क्रैनबेरी के अलावा आप ब्लूबेरीज भी, अ, के जूस आप पी सकते हैं जिसमें टेनिन्स प्रेजेंट होता है, जो कि क्या करता है हमारे यूरिनरी ब्लैडर की एपिथेलियल सेल को प्रिवेंट करता है certain pathogens like E coli से, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, proper cleaning after urination and sexual activity, ठीक है, प्रॉपर क्लीनिंग करनी चाहिए यूरिनेशन के बाद एंड सेक्सुअल एक्टिविटी। देखिए सेक्सुअल एक्टिविटी होती है, sexual intercourse women, specially women में, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा UTI कॉज होने के चांसेस रहते हैं, तो प्रॉपर क्लीनिंग करना चाहिए। नेक्स्ट है avoid drinking that may irritate bladder like coffee, alcohol and soft drink. मतलब ऐसे ड्रिंक को अवॉइड करना चाहिए जो आपके ब्लैडर को इरिटेट करता हो, ठीक है, जैसे कॉफ़ी हो गया, अल्कोहल हो गया एंड सॉफ्ट ड्रिंक हो गए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं Pharmacological treatment, ठीक है। तो Pharmacological treatment सबसे ज़्यादा जो रिस्पॉन्सिबल होता है ट्रीट करने के लिए UTI को, वो होता है एंटीबायोटिक, ठीक है। एंटीबायोटिक को आप यूज करिए, आपकी UTI ट्रीट हो जानी है, ठीक है। बट कैसा UTI है, किस कंडीशन में UTI है, उस पर डिपेंड करता है कि आप एंटीबायोटिक के किस ड्रग्स को लेंगे, किस डोज पे लेंगे, ठीक है। फर्स्ट क्या है, antibiotics are the first line treatment for urinary tract infections which depend on your health condition, ठीक है। अगर माइल्ड इन्फेक्शन है, बहुत कम इन्फेक्शन है, तो आप उस समय में एमॉक्सिसिलिन एंड एम्पीसिलिन ड्रग को प्रीफर कर सकते हैं, जो कि एंटीबायोटिक है। अगर सीवियर इन्फेक्शन है तो आप trimethoprim, aminoglycosides and cephalosporin category के ड्रग्स, मतलब ड्रग्स को एज एंटीबायोटिक जो ड्रग है उसको आप ले सकते हैं। सीवियर कंडीशन है उस टाइम पे आपको जो आप ड्रग्स ले रहे हैं वो आईवी लेना चाहिए, ठीक है। तो आपके ट्रीटमेंट के चांसेस थोड़े इंक्रीज हो जाते हैं, जल्दी ट्रीट हो, होता है। तो होप करते हैं आपको फुल हो UTI समझ में आई हो, ठीक है। अगर कोई भी डाउट हो आपको तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, उसका हम ज़रूर से रिप्लाई देंगे। और हमारे चैनल को लाइक, subscribe एंड share करें। आपकी छोटी सी मेहनत हमें न्यू वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करती है, तो इसलिए प्लीज़ चैनल को लाइक, share एंड subscribe करें। और ये वीडियो आपके लिए फार्मेसी में B.Pharma हुआ, एम फार्म हुआ, Nurshing हुआ, सब में Important है, ठीक है। और इसकी हैंड रिटन नोट्स आपको पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जानी है, तो वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you guys.